जय श्री महाकाल दोस्तों, ज्योतिष जगत के संगम में आपका स्वागत है। दोस्तों, चीन से शुरू हुए कोरोना वायरस के कहर ने अब महामारी का रूप ले लिया है और लगभग पूरी दुनिया इसकी चपेट में आ गई है। इस अंक में हम जानेंगे कि कोरोना वायरस के फैलने के वैदिक ज्योतिष के आधार पर क्या कारण है और कब तक कोरोना वायरस इस तरह की तबाही मचाएगा। दोस्तों, वैदिक ज्योतिष में ऐसी बीमारी जो लाइलाज हो या जो बहुत देर में पकड़ में आती हो या अचानक से महामारी का रूप ले लेती हो, ऐसी बीमारियों का प्रमुख कारण राहु होता है। चूंकि वैदिक ज्योतिष में राहु एक छद्म ग्रह माना जाता है, अर्थात ये दिखाई नहीं देता। उसी प्रकार राहु के द्वारा जो बुरे कार्य किए जाते हैं वो भी तत्काल दिखाई नहीं देते। जब वो कार्य अपने चरम पर आकर अपने बुरे प्रभाव देने लग जाते हैं तब तक राहु को कोई पकड़ नहीं सकता, जैसे महामारी का फैलना, विश्व युद्ध का होना आदि। राहु को विष भी माना जाता है, अर्थात वो किसी न किसी तरह से जीवन को अस्थिर या समाप्त करने पर आमादा रहता है। अब हम गोचर की बात करते हैं। वर्तमान में राहु काल पुरुष की कुंडली के तीसरे भाव अर्थात मिथुन राशि में उच्च का होकर गोचर कर रहा है। मिथुन राशि वायु तत्व की राशि है। इसके कारण वायु के समस्त प्रकारों में राहु के कारण विष सा घुल गया है। चौबीस मार्च सन दो हज़ार उन्नीस से राहु इस राशि में गोचर कर रहा है और दिनांक उन्नीस सितंबर दो हज़ार बीस तक राहु मिथुन राशि में रहेगा। इस प्रकार उन्नीस सितंबर दो हज़ार बीस तक राहु का प्रभाव मिथुन राशि अर्थात वायु तत्व पर रहेगा, लेकिन जैसे जैसे उसकी डिग्री कम होती जाएगी उसका असर कम होता जाएगा। कुल मिलाकर जून दो हज़ार बीस के बाद से राहु का असर कम होने लगेगा और सितंबर दो हज़ार बीस तक पूर्ण रूप से राहु का असर समाप्त हो जाएगा। इस प्रकार वैदिक ज्योतिष के अनुसार सितंबर दो हज़ार बीस तक राहु के असर के समाप्त होते ही कोरोना वायरस का असर पूर्ण रूप से समाप्त हो जाएगा। तो दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे अधिक से अधिक शेयर कीजिए। अगले अंक तक के लिए जय श्री महाकाल।